नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं Reliance Jio कंपनी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि quarter three of financial year 2024 यानी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये तीन महीने के अंदर Reliance Jio कंपनी कितना प्रॉफिट जनरेट किया है, कितना रेवेन्यू जनरेट किया है, पूरा जो डिटेल्स है यानी quarter three of financial year 2024 का जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर jio की तरफ से पब्लिश किया गया है। और इस वीडियो के अंदर मैं डिटेल्स में बताऊंगा कि Reliance Jio का परफॉर्मेंस कैसा है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो के अंदर इसके बारे में पूरा डिटेल्स जान लेते हैं। देखिए, हर क्वार्टर यानी हर तीन महीने के बाद हर एक टेलीकॉम कंपनी कितना प्रॉफिट जनरेट किया है, क्या कुछ किया है, पूरा जो डिटेल्स है वो यहाँ पर पब्लिश किया जाता है। और इस महीने किस तरीके से पीछे रह सकते हैं Reliance Jio, तो फाइनली Reliance Jio कंपनी की तरफ से थर्ड क्वार्टर का रिपोर्ट यहाँ पर पब्लिश किया गया है। और सबसे बढ़िया बात, इस क्वार्टर के अंदर Reliance Jio कंपनी का जो टोटल प्रॉफिट का अमाउंट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। थर्ड क्वार्टर की अगर मैं बात करता हूं तो टोटल प्रॉफिट का जो अमाउंट है वो 5208 Crore यहाँ पर हो चुका है, जो इससे पहले वाले क्वार्टर यानी सेकंड क्वार्टर के अंदर था 5058 Crore रुपए। तो 5058 Crore रुपए से बढ़कर 5208 Crore रुपए यहाँ पर हो चुका है। तो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट यहाँ पर देखने के लिए मिला है net profit के अंदर। यहाँ पर मैं प्रॉफिट की बात करता हूँ। इसके बाद बात कर लेते हैं कि रेवेन्यू कितना बढ़ा है, यानी Reliance Jio कंपनी हर एक जगह से कितना पैसा कमाया है, टोटल कितना ज़्यादा पैसा यहाँ पर कमाया है। दोस्तों यहाँ पर एज ऑफ 31 दिसंबर 2023 की अगर मैं बात करता हूँ तो Reliance Jio कंपनी जो है वो यहाँ पर टोटल पैसे जो कमा है, टोटल रेवेन्यू जो कमाया है वो है 25,513 यानी 25,513 Crore रुपए यहाँ पर Reliance Jio ने कमाया है। जो पिछले वाले क्वार्टर की अगर मैं बात करता हूं तो वहां पर कमाया था 24,856 Crore रुपए। तो 24,856 Crore रुपए से बढ़कर 25,513 Crore रुपए यहाँ पर हो चुका है अगर मैं Reliance Jio कंपनी की टोटल रेवेन्यू की यहाँ पर बात करता हूं। दोस्तों अगर मैं तीन क्वार्टर की बात करता हूं, क्योंकि तीन क्वार्टर का ही रिपोर्ट यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 2024 के अंदर पब्लिश किया गया है। एक तो है सबसे पहले जून क्वार्टर, सेकंड जो है वो है सितंबर क्वार्टर और अभी दिसंबर क्वार्टर, यानी तीन क्वार्टर की अगर मैं बात करता हूं तो Reliance Jio कंपनी का जो टोटल प्रॉफिट यहाँ पर हुआ है वो हुआ है 15,129 Crore यानी 15,129 Crore रुपए यहाँ पर हुआ है। अगर मैं पिछले साल की बात करता हूँ, पिछले साल के अगर मैं तीन क्वार्टर की बात करता हूँ तो तब के टाइम के अंदर Reliance Jio का net profit था 13,491 Crore रुपए। तो पिछले साल से इस साल के अंदर, पिछले साल के अंदर 13,000 Crore रुपए था, इस साल हो चुका है 15,000 Crore रुपए। तो यहाँ पर भी ऑलमोस्ट 2,000 Crore रुपए ईयर ओवर ईयर ग्रोथ जो है वो यहाँ पर Reliance Jio कंपनी की तरफ से देखने के लिए मिला है। दोस्तों अभी बात कर लेते हैं कि Reliance Jio कंपनी अपने से टोटल सब्सक्राइबर्स कितने ऐड किया, कि अभी के टाइम के अंदर टोटल सब्सक्राइबर क्या है। तो क्वार्टर थ्री के अंदर टोटल सब्सक्राइबर बेस 470.9 मिलियन, जो इससे पहले वाले क्वार्टर के अंदर था 459.7 मिलियन। तो यहाँ पर quarter three of financial year 2024 के अंदर काफ़ी ज़्यादा अमाउंट ऑफ सब्सक्राइबर्स जो है वो Reliance Jio के अंदर यहाँ पर आया है। लेकिन एक जगह है जहाँ पर Reliance Jio कंपनी किसी भी तरीके का इंप्रूवमेंट दिखा नहीं पा रहा है, जो है एआरपीयू यानी एवरेज रेवेन्यू पर यूजर्स। पिछले क्वार्टर के अंदर जो एआरपीयू था वो था 181.7 रुपीज़, और इस quarter के अंदर भी सेम एआरपीयू है 181.7 रुपीस। अगर मैं टोटल इंटरनेट यूजेस की बात करता हूँ, क्योंकि आपको पता है Reliance Jio कंपनी भारत के मेजोरिटी सिटी के अंदर अपने 5G services को लॉन्च कर दिया है, जिसकी वजह से जो इंटरनेट यूजेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। Reliance Jio कंपनी ने टोटल यहाँ पर 38.1 बिलियन जीबी डेटा यूज़ किया है सिर्फ इस तीन महीने के अंदर, जो इससे पहले वाले quarter के अंदर 36.3 बिलियन जीबी था, जो बढ़कर 38.1 बिलियन जीबी हो चुका है। और ये ऑब्वियस है क्योंकि 5G service Reliance Jio का जो ग्राहक है वो यहाँ पर यूज़ कर रहा है और एब्सोल्युटली फ्री में यहाँ पर यूज़ कर रहा है, जिस कारण से इतना ज़्यादा डेटा यहाँ पर यूज़ किया है। jio यहाँ पर टोटल 11.2 मिलियन 5G ग्राहक जो वो अपने से ऐड किया है। जी हाँ दोस्तों, एक Crore बारह लाख 5G ग्राहक है Reliance Jio कंपनी के अंदर, जो अमाउंट जो है वो काफी ज्यादा है। अगर मैं सिर्फ इस quarter की बात करता हूं तो इस quarter के अंदर Reliance Jio ने 90 मिलियन 5G subscriber add किया है, मतलब सबसे ज्यादा 5G subscriber Reliance Jio ने इस quarter के अंदर ऐड किया है। और अभी के टाइम के अंदर Reliance Jio एयर फाइबर की अगर मैं बात करता हूँ, जो मेरे एफ डब्ल्यू ए सर्विस है jio कंपनी की तरफ से, तो एयर फाइबर ऑलमोस्ट चार हज़ार टाउन के अंदर अवेलेबल हो चुका है। तो Reliance Jio ने कुछ दिन पहले तक 500 टाउन के अंदर अवेलेबल था, जो अचानक बढ़कर 4000 टाउन के अंदर अवेलेबल हो चुका है। यानी Reliance Jio अपने एयर फाइबर सर्विसेज के ऊपर भी यहाँ पर काम कर रहा है। तो ओवरऑल अगर मैं बात करता हूँ तो position, financial position Reliance Jio company का काफ़ी स्टेबल है, काफ़ी स्ट्रांग है। अगर मैं फाइनेंशियल ईयर 2024 के थर्ड quarter की बात करता हूँ, वोडाफोन आइडिया और बीएसएनएल को छोड़कर भारत के अंदर jio और एयरटेल काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर रहा है। बहुत ही जल्दी एयरटेल वोडाफोन आइडिया कंपनी का जो फाइनेंशियल ईयर 2023 का थर्ड quarter है उसका रिपोर्ट आ जाएंगे, तो उसके बारे में बताऊंगा कि कंपनी क्या कुछ परफॉर्मेंस यहाँ पर कर रहा है। तो दोस्तों यही सारा अपडेट्स हमारे पास निकल कर आता है, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को SUBSCRIBE करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।